नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Section 32 ऑफ the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. ये जो सेक्शन है 32, ये किसके बारे में बताता है? ये बताता है कि अगर कोई पर्सन, जिस पर्सन को कोर्ट ने डायरेक्शन दी है कि आप इस warrant को एग्जीक्यूट कराइए, और उस पर्सन को वहां पर किसी पर्सन की एड की जरूरत है या पब्लिक की एड की जरूरत है, तो वहां पर उसको एड करनी पड़ेगी, मतलब कि उसको सहायता वहां पर देनी पड़ेगी, हेल्प वहां पर उस पर्सन की करनी पड़ेगी warrant एग्जीक्यूट कराने के लिए। तो चलिए इसको हम अच्छे से डिस्कस करते हैं। पहले मैं आपको इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज बता देता हूँ, इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज यहां पर क्या कह रही है। जो Section 32 है, इसमें इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज यहां पर यह कह रही है, act to person other than police officer for executing warrant. देखिए यहां पर इसका मतलब यह है कि किसी पर्सन को warrant एग्जीक्यूट कराने के लिए दिया गया है, लेकिन सिवाय किसके, police officer के। वहां पर police officer, यहां इस जो ये Section 32, यहां पर किसी police officer की बात नहीं की गई है, यहां पर सिर्फ सिंपल पर्सन की बात की गई है जिसको कोर्ट ने डायरेक्शन दिया है। अब इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज के अंदर जाकर देखते हैं इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज यहां पर क्या कह रही है। When a warrant directed to a person other than police officer, मतलब कि किसी पर्सन को डायरेक्शन दी गई है कोर्ट के थ्रू, किसी मजिस्ट्रेट ने डायरेक्शन दिया है उस किसी पर्सन को, लेकिन वहां पर police officer को डायरेक्शन नहीं दी गई, नहीं दी गई, यहां पर किसी पर्सन को दी गई है जो एक आम आदमी भी हो सकता है, जहां पर वो अपनी, जहां पर उसको कहा गया है कि आप इस warrant को एग्जीक्यूट कराइए। और फिर इसी में ही आगे कहा गया है कि उस पर्सन को वहां पर उस warrant को एग्जीक्यूट कराने के लिए किसी पर्सन की वहां पर एड की जरूरत है, उसको वहां पर हेल्प की जरूरत है उस warrant को एग्जीक्यूट कराने के लिए। जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में, अपनी लास्ट वाली वीडियो में बताया था कि police officer को अगर एड की जरूरत होती है, किसी मजिस्ट्रेट को अगर किसी पर्सन की एड की जरूरत होती है, जैसे मैंने वहां पर पब्लिक के बारे में बताया था। अब ये सेक्शन भी वही बता रहा है। अगर यहाँ पर किसी आम आदमी को warrant एग्जीक्यूट करने के लिए बोला गया है, उसको डायरेक्शन दी गई है कोर्ट की तरफ से, तो वहां पर उसको भी वहां पर एड करनी पड़ेगी किसी अदर पर्सन को, अगर उसको वहां पर नीड है तो। ये यहां पर ये कह रहा है। अब आप ये सोच रहे होंगे ये warrant एग्जीक्यूट कराने के लिए किस लिए बोला जा रहा है। मान लीजिए कोर्ट ने किसी पर्सन को बोला है कि आप इस warrant को एग्जीक्यूट करा दीजिए। मान लीजिए एक अरेस्ट warrant है, किसी पर्सन के खिलाफ अरेस्ट करने के लिए ऑर्डर निकले हैं, तो वहां पर कोर्ट किसी पर्सन को भी, किसी भी पर्सन को बोल सकती है कि आप इस warrant को एग्जीक्यूट कराइए, उस पर्सन को अरेस्ट करके कोर्ट में पेश कीजिए। Warrant एग्जीक्यूट कराने का मतलब यहां पर यह है। अब warrant एग्जीक्यूट कोई भी warrant हो सकता है, वहां पर कोर्ट वहां पर किसी भी पर्सन को बोल सकती है कि आप इस warrant को एग्जीक्यूट कराइए, तो यहां पर उस पर्सन की ड्यूटी बन जाती है कि उसको वो क्या कराना है, वहां पर उस warrant को एग्जीक्यूट कराना है।
तो ये सिंपल सा यहाँ पर यही कह रहा है कि यहाँ पर उस पर्सन को अगर एग्जीक्यूट कराना है warrant को, तो वहां पर अगर उस पर्सन को किसी पर्सन की नीड की जरूरत है या फिर पब्लिक की नीड की जरूरत है उस warrant को एग्जीक्यूट कराने के लिए, तो वहां पर वो पब्लिक और जो कोई अदर पर्सन है वहां पर उसकी हेल्प करेगा उस पर्सन की जो वहां पर warrant एग्जीक्यूट करा रहा है। मैं आपको एक एग्जाम्पल भी बता देता हूँ जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा Section 32 यहाँ पर क्या कह रहा है। मान लीजिए कोई किसी पर्सन को कोर्ट की तरफ से warrant एग्जीक्यूट करने के लिए बोला गया है कि आप इस इस warrant को आप एग्जीक्यूट कराइए, मतलब कि आप किसी पर्सन को पकड़ कर लाइए, अरेस्ट करके मेरे सामने पेश कीजिए। तो वो पर्सन पकड़ने जाता है उस पर्सन को जिसके खिलाफ warrant एग्जीक्यूट किए किए जाने हैं। तो वहां पर जब वो उसको अरेस्ट करने जाता है तो वहां पर वो उसको पकड़ नहीं पाता, वो भाग रहा होता है। तो वहां पर जो वो पर्सन एग्जीक्यूट करा रहा है वो किसी भी पर्सन को वहां पर बोल सकता है या फिर पब्लिक को भी वहां पर बोल सकता है कि आप इस पर्सन को पकड़िए, मतलब कि वहां पर वो उसको एड करने के लिए बोल रहा है किसी पर्सन को या फिर पब्लिक को भी। तो यहाँ पर ये यही बता रहा है और कुछ नहीं है Section 32 में। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, ये छोटी सी वीडियो थी। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरी डेली की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.